ग्राम अमलिडिह ग्राम पंचायत रिवादिह के किसानों द्वारा जब खेतों की बुआई रोपाई के बारे में पूछा गया तब दुकालू राम यादव और अन्य किसानों द्वारा बताया गया कि खेती करने में समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है, जिसमें कि पानी की समस्या को लेकर ज़्यादा चिंता व्यक्त की गई। किसानों के अनुसार पिछले 18 दिनों से वर्षा नहीं हुई है, इस कारण से खेत सूखे पड़े हुए हैं, जिसके कारण कई एकड़ ज़मीन में बीज का नुकसान हुआ है, जिसको लेकर किसानों ने अपनी चिंता व्यक्त की है। साथ ही नहर की समस्या भी है, जिसके कारण खेती पिछड़ती जा रही है। खेतों में नहर तो गई है, लेकिन मुख्य नहर के फाटक को अन्य गांवों के किसानों द्वारा रोक दिया जाता है, जिससे कि अमलीडीह के खेतों में नहर का पानी देरी से आता है, जिसके कारण खेती पिछड़ जाती है और इसका नुकसान किसानों को भुगतना पड़ता है। जब अमलीडीह के किसान मुख्य नहर के फाटक को खोलने जाते हैं तो ग्राम खरवनी की महिलाओं को सामने कर दिया जाता है, जिससे कि नहर का फाटक न खुल पाए। महिलाओं को सामने देख अमलीडीह के किसानों को बिना नहर का फाटक को खोले निराश होकर वापस आना पड़ता है। नहर के पानी को लेकर के किसानों में मायूसी का माहौल बना हुआ है। अमलीडीह के किसानों का कहना है कि पानी की समस्या को जल्द सुलझाया जाए। DNX TV के लिए जांजगीर चांपा से शिव प्रसाद चंद्रा की रिपोर्ट।
सर आपका नाम?
दुकालू राम यादव।
सर आपके गांव में जो ये खेती खेती बुआई हुआ है वो हो चुका है?
हाँ, बोई हो चुका है, कोई 90% हुआ है।
अच्छा
पानी की समस्या ज़्यादा है।
सर, ये जो ऊपर से बारिश होती है ये काफ़ी नहीं है?
अभी कहाँ बारिश हुआ है, 18 दिन हो गया बारिश नहीं हुआ है, छीटा बूंदा पड़ा है बीच में।
अच्छा, तो सर क्या ये आप ये कहना चाहते हैं कि खेती पूरा मार खा रहा है?
और मार खाएगा।
तो सर इसमें नहर वहर की सुविधा उपलब्ध यहाँ पे आपके गांव में नहीं है?
नहर है उपलब्ध, मगर अभी नहर छोड़ दिया है।
नहर में पानी नहीं आ रहा है?
हाँ, नहर में हमारे इधर पानी नहीं आ रहा है।
तो सर ये जो
ऊपर जो ऊपर नहर है ना, उसमें रोक रखा है पानी।
अच्छा, जो आप ये कहना चाहते हैं कि जो ऊपर वाले जो गांव वाले हैं उन्होंने आपका जो नहर का पानी है वो रोक रखे हैं।
हाँ, रोक रखा है अभी।
तो सर ये कब तक आ जाता है पानी नहर का?
नहर का पानी।
जैसे वो रोक रखे हैं तो वो नहर का पानी कब तक छोड़ देते हैं?
जैसे कि उधर फुल होगा पानी ना अपने खेती में, तब छोड़
अच्छा, जैसे उनका जब जैसे खेती का पानी जैसे पूरा हो जाएगा तो बचा खुचा पानी आपके गांव में आता है।
हो जाएगा, बचा खुचा पानी आएगा।
Okay sir.